वीडियो में दिया गया नुस्खा रज़ा लाइब्रेरी रामपुर की किताब यूनानी तिब्ब में साधारण इलाज की पुस्तिका से लिया गया है। रज़ा लाइब्रेरी विश्व की प्राचीनतम लाइब्रेरियों में से एक है। इसमें दुर्लभ पांडुलिपियों का अकूत भंडार है। हर व्यक्ति यहाँ आकर इसे नहीं पढ़ सकता। मेरा यह छोटा सा प्रयास ऐसे लोगों की मदद के लिए है जो ज्ञान अर्जन करना चाहते हैं। इस किताब के लेखक हैं उम्मुल फजल। ये किताब केंद्रीय यूनानी चिकित्सा अनुसंधान परिषद, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा मान्यता प्राप्त है।
स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज जो टॉपिक है आपको मालूम ही है, दमे के बारे में है। मैं इससे पहले भी एक वीडियो डाल चुका हूँ जो आयुर्वेद से रिलेटेड थी, जिसमें आपने इस्तेमाल किया होगा। अगर वो अगर आपने फार्मूला आजमाया है और आपको यकीनन आराम तो मिला होगा, लेकिन वो चीज़ें कई थी। अब इसमें जो ये इस किताब में, यूनानी की किताब में से मैं फार्मूला आपको बता रहा हूँ, तो इसको ज़ीक़ुन्नफ़स यानी दमा, यूनानी में ज़ीक़ुन्नफ़स कहते हैं। तो इसमें जो ये फार्मूला है ये उसी किताब से है जिसके बारे में अभी आपने इंट्रोडक्शन देखा। तो दमा दमा हम कैसे डिफ़ाइन करेंगे कि हमें दमा है? या तो डॉक्टर ने हमें किसी जांच के बाद बता दिया है कि हमें दमा है। दमे में क्या होता है ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। दमे में सांस की तंगी के दौरे आते हैं, एकदम से सांस रुक सी जाती है और किसी किसी को पंप लेना पड़ता है, या फिर कई बार अगर पंप की ज़्यादा आदत होती है तो इसमें डेथ भी हो जाती है कि ये चीज़ सिकुड़ जाती है। सांस तेज़ तेज़ लेता है इंसान और उसके चेस्ट से वीजिंग साउंड आती है। अगर हम स्टेथोस्कोप से चेक करेंगे तो उसके वीजिंग साउंड आती है, क्रेपिटेशंस भी आते हैं। दौरे के समय जो है मरीज़ अपने सर को अपने हाथों पर रख लेता है, कोहनियों को घुटनों पर रख लेता है और झुक के बैठ जाता है और उसे सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो इसमें जो है, इसमें दो ही फार्मूले हैं। एक फार्मूला नंबर वन जो एक सिंपली सब लोग यूज़ करते हैं, अदरक का रस। अदरक का रस जो है एक चाय का चम्मच लेना है हमें, मतलब वन टी एस एफ, और रात को सोते टाइम गर्म करके इसे लेना है। ऊपर से कोई चीज़ ना लें तो बेहतर है। और फार्मूला नंबर टू, ये बहुत काम की चीज़ है। इसमें क्या करना है हमें, आपने आक के पेड़ देखे होंगे जो कॉमनली लगे हुए होते हैं। आक दो टाइप का होता है, एक पर्पल उसमें फूल आते हैं, एक में वाइट आते हैं। जो वाइट आते हैं उसे आक या मदार भी कहते हैं। तो हमें उनके फूलों की ज़रूरत है। ज़्यादातर रेलवे लाइन पर या फिर जहाँ पर यह है कि आबादी नहीं होती है तो जंगलों साइडों में ये आपको पेड़ आराम से मिल जाएगा। तो हमें 250 ग्राम आक के फूल लेना है और 60 ग्राम नमक लेना है। नमक जो इस्तेमाल करें, डेली वाला नमक को पीस कर ले लें।
तो 250 ग्राम आक के फूल और 60 ग्राम नमक। और सिंपल इसमें क्या करना है, वही मिट्टी के प्याले जो आते हैं सकोरे, उसमें ये दोनों चीज़ें मिलाकर रख देंगे और इसे चिकनी मिट्टी से बंद कर देंगे। इसे धूप में सुखाकर 15 से 20 किलो उपले लेना है और उस पर जलाना है। उस पर जलाने के बाद जब वो खुद ठंडा हो जाए, 15 से 20 किलो उपले से वो जलकर जब ठंडा हो जाए तो इसे खोल के इसको जो अंदर जली हुई दवाई होगी इसे निकाल लें। इस दवाई को पीस कर रख लें और इस दवाई में से तीन तीन ग्राम सुबह शाम शहद में मिलाकर चाटें। इससे बहुत अच्छा दमे में आपको रिज़ल्ट मिलेगा और बहुत अच्छी दवाई है ये। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें। शुक्रिया।